What's up beautiful people, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 100 ग्राम SOYABEAN में, पनीर में और chicken Me Kitna Protein Hota hai और एक इंसान को एक दिन के अंदर कितने प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। तो इस वीडियो को एंड तक आप देख लेना, आपको पता लग जाएगा कि आपको SOYABEAN में कितना प्रोटीन मिल रहा है, क्या benefits हैं उसके, और पनीर में कितना प्रोटीन मिल रहा है और chicken Me Kitna Protein मिल रहा है और एक इंसान को एक दिन के अंदर कितने प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई ताबिश और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Skyking Health and Lifestyle। तो बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें प्रोटीन की, तो प्रोटीन एक मैक्रो न्यूट्रिएंट है। क्या होते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट? मैक्रो न्यूट्रिएंट वो होते हैं जिसकी हमें ज़्यादा क्वांटिटी में ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट। तो जो प्रोटीन है वो एक मैक्रो न्यूट्रिएंट है जो इंसान बॉडी को अच्छा करना चाहता है, मसल्स को बढ़ाना चाहता है, तो, तो उसके लिए प्रोटीन बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक नॉर्मल इंसान के लिए तो ज़रूरी होता ही है, इसमें कोई शक नहीं है, पर जो इंसान बॉडी बनाना चाहता है उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं SOYABEAN की। अगर आप 100 ग्राम SOYABEAN कंज्यूम करते हो, 100 ग्राम SOYABEAN खाते हो, तो आपको कितने ग्राम प्रोटीन मिल सकता है उसके अंदर। अगर हम बात करें 100 ग्राम SOYABEAN की, तो लगभग आपको 45 से 50 ग्राम अप्रॉक्सीमेटली प्रोटीन मिल जाएगा यार। तो अगर आप SOYABEAN खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपको करीब 45 से 50 ग्राम प्रोटीन आसानी से मिल जाएगा। अगर हम बात करें उसके साइड इफेक्ट की, अक्सर आपने सुना होगा कि यार जो इंसान SOYABEAN ज़्यादा कंज्यूम करता है तो उसके मैन बूब्स की, गाइनो की प्रॉब्लम हो जाती है यार। तो मैं आपको बताऊं, जो मैन बूब्स की प्रॉब्लम होती है, तो अगर आप SOYABEAN बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम करोगे, बहुत ही ज़्यादा खाओगे, तब आपके एस्ट्रोजन लेवल बढ़ सकते हैं, आपके मैन बूब्स की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप वीक में एक दो बार खा रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप SOYABEAN खा सकते हैं, उसमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन होता है और vegetarian लोगों के लिए तो यार सबसे अच्छा सोर्स है प्रोटीन का। बात करते हैं दूसरी चीज़ के बारे में, वो है पनीर को लेकर। बात करते हैं पनीर की, तो पनीर जो होता है बेसिकली वो दूध से बनाया जाता है। पनीर के अंदर प्रोटीन भी होता है और थोड़ा बहुत फैट भी होता है। अगर हम बात करें 100 ग्राम हम पनीर खा रहे हैं तो हमें हमें कितने ग्राम प्रोटीन मिलेगा। अगर हम 100 ग्राम पनीर खा रहे हैं तो उसमें लगभग हमें 20 से 22 ग्राम प्रोटीन आसानी से मिल जाएगा यार। तो जो इंसान वेजिटेरियन है उनके लिए काफ़ी अच्छा सोर्स है प्रोटीन का यार। बात करते हैं अगली चीज़ के बारे में, वो है चिकन को लेकर। मैं आपको बताऊं, जो चिकन होता है ना, वो आज के टाइम पे मुझे लगता है जितने भी अच्छे बॉडी बिल्डर्स हैं वो ज़रूर कंज्यूम करते हैं और चिकन में काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन होता है, काफ़ी ज़्यादा benefits मिलते हैं। अब हम बात करते हैं कितना प्रोटीन मिलता है अगर आप 100 ग्राम जो है चिकन खा रहे हो तो। अगर हम बात करें चिकन की, अगर आप 100 ग्राम चिकन खा रहे हो तो लगभग आपको, आपको 25 से 30 ग्राम प्रोटीन आसानी से मिल जाएगा यार, अगर आप 100 ग्राम चिकन खा रहे हो। अगर हम बात करें पूरे मुर्गे की, पूरे चिकन की, अगर आप होल चिकन खाते हो तो उसके अंदर फैट भी होता है। अगर हम बात करें चिकन ब्रेस्ट की, अगर आप खाली चिकन ब्रेस्ट खाते हो तो उसके अंदर प्रोटीन होता है, लीन प्रोटीन होता है। दोस्तों ये तीन ऐसे प्रोटीन के सोर्सेज थे जो कि लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन रहता ही है। मैंने आपका कंफ्यूजन दूर कर दिया है और आपको पता लग गया होगा कितने ज़्यादा बेनिफिट हैं और 100 ग्राम अगर आप पनीर खाते हो या soyabean खाते हो या चिकन खाते हो तो कितना प्रोटीन मिलता है। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में अगर आपको लगता है कि उनको भी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें यार। और Instagram पे फॉलो कर लीजिए अगर आपका कोई भी सवाल हो और आप मुझसे दिल से जुड़ना चाहते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। फिलहाल की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।